हेलो दोस्तों, आपने होटल या रेस्टोरेंट में फ्राइड राइस तो खाया होगा। सेम फ्राइड राइस आज मैं बना के रेडी करने वाला हूँ। तो चलो शुरू करते हैं, इसे बनाते कैसे है। स्वागत है आपका मेरे चैनल घर का पकवान village recipe में। सबसे पहले मैंने यहाँ पे दो कप नॉर्मल राइस लिया है और उसे अच्छे से वॉश किया है। वॉश करने के बाद मैंने यहाँ पे थोड़ा ठंडा पानी में उसको लगभग बीस मिनट के आसपास के लिए होल्ड करके रखा है। उसके बाद एक पॉट में एक या दो ग्लास पानी लेके बॉईल करने के लिए रखा था और साथ ही में कुछ वेजिटेबल्स भी लिया था। इसको लगने वाली जो सब्जियां है, जैसे एक प्याज, एक एक आलू, पत्ता गोभी, कुछ बीन्स, कुछ टमाटर, हरी मिर्च, लाल मिर्च, लहसुन की कुछ कलियाँ और अदरक। इसको मैंने अच्छे से बारीक कटी हुई यहाँ पे लिया है। जो हमारे राइस थे, हमारे जो चावल थे, उसको अच्छे से वॉश करके पानी जैसे ही गर्म हो गया मैंने यहाँ पे डाल दिया है। इसे हमें ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है, बस एक ही उबाल आने देना है। देखो ये उबाल आ चुका है। इसके बाद हम चावल को एक सीव में निकाल लेंगे, उसका पानी निकाल लेंगे, पानी छान लेंगे ताकि हमारा जो चावल है अच्छे से खिला खिला रहे। गैस मैंने बंद कर दिया है, उसको सीव में निकाल रहा हूँ। सीव में निकालने के बाद उसको थोड़ा ठंडे पानी से भिगो दिया है ताकि हमारा चावल अच्छे से नहारे, अच्छे से खिल जाए। उसके साथ ही में मैंने यहाँ पे कुछ हरी मटर भी लिया है। यहाँ पे एक कटोरा लिया है, उसमें मैंने तीन से चार चम्मच ऑयल ऐड किया है। ऑयल को हम अच्छे से गर्म होने देंगे ताकि हमारी जो सब्जियां है थोड़े क्रंची बने। और गैस का भी फ्लेम मैंने हाई हाई कर दिया है। ऑयल हो गया है हमारा। सबसे पहले यहाँ पे लहसुन की कड़ियाँ, उसके बाद बारीक कटी हुई अदरक, इसको मिला लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे बारीक कटी हुई प्याज, इसे हमें अच्छे से मिलाना है इस तरह से। फ्राइड राइस में प्याज गोल्डन आनी चाहिए ऐसा कुछ होता नहीं है। हम थोड़ी देर तक ही इसे पकाएंगे। हमें सब्जियों को थोड़ा क्रंची करना है तो थोड़ा गैस का फ्लेम हाई रखिए। उसके बाद मैंने यहाँ पे कुछ लाल मिर्च यूज किया है, आधी सी कटी हुई, और साथ ही में हरी मिर्च भी यहाँ पे यूज कर रहा हूँ।
देखिए इस तरह से थोड़ा इसका टेक्सचर आने लगा है। उसके बाद मैंने यहाँ पे कुछ बीन्स ऐड किया है, बारीक बारीक उसको कट कर दिया था। और साथ ही में मैंने फूलगोभी, फूलगोभी आप बड़ी भी रख सकते हो आपके हिसाब से। मैंने बारीक बारीक कट के फूलगोभी और पत्ता गोभी को भी मैंने एकदम बारीक ही कट लिया था। साथ ही में यहाँ पे पत्ता गोभी भी मैं ऐड कर रहा हूँ। इसे सबसे पहले अच्छे से मिला लेते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे बारीक कटी हुई टमाटर, टमाटर को भी अच्छे से मिला लेते हैं। और लास्ट में यहाँ पे बारीक कटा हुआ आलू, साथ ही यहाँ पे मैंने ग्रीन मटर भी डाल दिए। ग्रीन मटर से आपका फ्राइड राइस का स्वाद और ही अच्छा लगेगा और ही बढ़ेगा। इसे हम अच्छे से मिला देंगे सारी सब्जियों को। और नमक आप स्वाद के अनुसार डालिएगा। मैंने यहाँ पे दो टेबलस्पून नमक ऐड किया है। बस दो मिनट मैंने सब्जियों को पकाया है। उसके बाद यहाँ पे मैंने सोया सॉस यूज किया है। आप यहाँ पे soya sauce, chilli sauce, vinegar भी ऐड कर सकते हो अगर आपके पास अवेलेबल है। देखो टेक्सचर बहुत ही बढ़िया आ गया है। और लास्ट में हमें राइस जो हमारा पका हुआ था वो ऐड किया है। राइस के ऊपर भी मैं थोड़ा सोया सॉस यूज कर रहा हूँ ताकि हमारा फ्राइड राइस का जो स्वाद है और बढ़े। देखो इस तरह से हमारा फ्राइड राइस बन के रेडी हो चुका है। लास्ट में गार्निश के लिए मैंने यहाँ पे कुछ हरा धनिया यूज किया है। हम इसे अभी एक प्लेट में निकाल रहे हैं। आप देख सकते हो उसका टेक्सचर कैसा आ गया है। सेम होटल या रेस्टोरेंट जैसा आपको फ्राइड राइस मिल गया है। Thank you.